नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Lotus World में। आज हम कुछ प्रश्न पूछेंगे dr udit raj जी से। ये कांग्रेस के बहुत ही वरिष्ठ और दिग्गज नेता हैं और कहीं इनका एक होर्डिंग भी हमने देखा था कि ये कांग्रेस की प्रेसिडेंट की पोस्ट के दावेदार भी हैं। तो हम फैन हैं इनके, हम बहुत आदर करते हैं इनका। तो क्विकली हम कुछ प्रश्न पूछते हैं इनको कि उदित जी, पहले तो आपने कहा कि यूपी की जो राज्य सरकार है उसने कुंभ के मेले के लिए पैसे नहीं देने चाहिए, तो हम आपके इस विचार से सहमत हैं। बट फिर एक प्रश्न ये है कि पहले आपने ट्वीट लिखा, फिर ट्वीट डिलीट करा, फिर आपने फिर से एक ट्वीट कर दिया कि भाई ये मेरे पर्सनल विचार हैं, तो पहले वाले विचार किसके थे? ठीक है, चलो दूसरी बात, आ, उत्तर प्रदेश सरकार, राज्य सरकार ने नहीं देना चाहिए, बहुत सही बात है। फिर तो उत्तर प्रदेश की सरकार हो या अन्य राज्यों की सरकार हो या केंद्र की सरकार हो, उन्होंने किसी भी आ, आ, ऐसी स्थिति जहां धर्म का इन्वॉल्वमेंट हो उसमें नहीं देना चाहिए। तो ऐसा आप आ, केंद्र सरकार से कब आ, पूछोगे या रिक्वेस्ट करोगे? दूसरा, आ, आप कांग्रेस के बहुत बड़े दिग्गज नेता हो, तो जो कांग्रेस के जो हेड हैं अभी, आ, उनसे कब पूछोगे आप कि उन्होंने आ, अभी तक जहाँ जहाँ भी जितना भी दिया उसका रिकवरी कैसे होगी या वो अम, कैसे पैसा वापस गवर्नमेंट की तिजोरी में लाके देंगे, क्योंकि उनकी सरकार तो पचास पचपन साठ सालों तक चली ना, तो उनको भी पूछना चाहिए आपने, ऐसा हमको लगता है। तो उनको आप कब पूछोगे? दूसरा, जो आ, सरकार को, राज्य सरकार को, आ, राज्यों की सरकार को जो धार्मिक स्थलों से पैसा मिलता है टैक्स के स्वरूप में, तो वो कुछ ही जगहों से मिलता है, हर जगह से नहीं मिलता। तो वो भी आपने सारी राज्य सरकारों को पूछना चाहिए कि आ, सभी धार्मिक स्थानों से वो पैसा कब लेंगे, और आ, अगर आ, आ, एक ही जगह पे लेंगे या नहीं लेंगे, कुछ जगहों से लेंगे या नहीं लेंगे, तो आ, ये एक इनइक्वालिटी नहीं होनी चाहिए, राइट? हर जगह से या तो लो या तो किसी जगह से मत लो, as simple as it gets, right? तो ये भी आप पूछना, हर एक से पूछना, हर एक राज्य सरकार से पूछना।
उसके बाद जो salaries मिलती हैं तो वो हर एक जो सेवक होता है, हर एक जो व्यक्ति होता है जो सेवा करता है उसको नहीं मिलती, राइट। तो वो भी आपने पूछना चाहिए राज्यों के सरकार से, केंद्र सरकार से, कि या तो सबको मिले या किसी को ना मिले, है कि नहीं, है ना। तो और अगेन हम आपके फैन हैं सर, आप ना बहुत बहुत वजनदार बात करते हो आप। तो ये ट्वीट जो भी आपने करा, डिलीट करा, फिर से करा, तो वो करने के लिए एक हिम्मत चाहिए, तो वो भी आप पूछ के देखना, है ना, कि ये सब जो देना लेना है वो या तो सब एक समान हो हर एक स्थल के लिए, हर एक जगह के लिए, है ना। एक जगह पे हो दूसरी जगह पे नहीं हो, फिर वो अच्छा नहीं लगता। वो आप, और आप एक ही बार पूछोगे, आ, सिर्फ एक ही जगह या एक ही राज्य सरकार से पूछोगे, बाकी नहीं पूछोगे, तो वो फिर भले ही आपका व्यक्तिगत विचार हो, ट्वीट हो, बट आपकी जो एक पर्सनालिटी, आपका जो वजन है, आपका जो एक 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 दिग्गजपना है, वो फिर वो एक सिमट के रह जाता है कि भाई सिर्फ इधर क्यों पूछा, बाकी जगहों पे क्यों नहीं पूछा, आज क्यों पूछा, इतने सालों से आप राजनीति में हो, आपने तब क्यों नहीं पूछा। तो ये इतने सारे प्रश्न हैं, वो प्रश्न का अगर आप उत्तर दो या उस प्रश्नों पे कुछ विचार विमर्श या मंथन कुछ करो, तो भारत की जनता जो है वो आपसे एक उत्तर या प्रतीक्षा है कि भाई आप उत्तर दोगे या एटलीस्ट प्रश्न पूछोगे हर जगह पे, राइट। तो एक ही रिक्वेस्ट है सर आपसे कि आप हर जगह पे ये प्रश्न पूछें और बार बार पूछें सर, भारत की जनता आपके साथ है, ठीक है। और जो कांग्रेस की जो प्रेसिडेंट वाली जो पोजीशन है, जो पोस्ट है, उसके लिए भी हम आपको हृदय के अंतरपूर्वक से शुभकामनाएं देते हैं कि सर आप उस पोजीशन पे आप पहुंचिए सर, प्लीज। तो ये कुछ प्रश्न है मेरे मन में है, हमारे जो साथी हैं, हमारे जो मित्रगण हैं, हमने बहुत चर्चा करी पिछले कुछ दिनों में। फिर आज मैंने जाके हिम्मत जुटाई कि मैंने कहा आपसे आज पूछता हूँ कि मतलब छोटा मुंह बड़ी बात कर ली मैंने, पूछ लिया, बट ये रिक्वेस्ट है, ये ये हमारे जो हृदय की बातें हैं वो हमने आपके सामने रखी हैं कि ये प्रश्न आप पूछें और निरंतर पूछें सर, ठीक है। तो इसी के साथ धन्यवाद। और जो श्रोता हैं वो जो देख रहे हैं, पहली बार अगर आप आए हो तो आप सब्सक्राइब करें, बेल जो है उसको भी प्रेस करें और ऑल का जो ऑप्शन है उसको भी सिलेक्ट करें और इस वीडियो को आप थम्स अप दें। और ऐसे कुछ अगर प्रश्न हो, कुछ पॉइंट हो, कुछ विचार हो, तो वो आप हम तक भेजिए, हम भी पूछेंगे हर एक से पूछेंगे और हर जगह पूछेंगे और शायद हो सकता है बार बार पूछें। ठीक है, तो इसी के साथ मैं इस वीडियो का अंत करता हूँ और अपने मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, कोरोना का समय चल रहा है, है ना, बहुत संभल के चलिए। Thank you.